हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर के शेयर के ऊपर। दोस्तों, क्योंकि आज एक नेगेटिव खबर निकल कर आई थी टाटा मोटर से रिलेटेड। दोस्तों, वो खबर क्या थी उस पर बात करेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी शेयर में आज लगभग चार प्रतिशत की तेजी आती हुई देखने को मिली है। तो डेफिनेटली दोस्तों नेगेटिव न्यूज़ पर भी स्टॉक ने पॉजिटिव रिएक्शन दिया है, इसलिए अब दोस्तों स्टॉक में हो सकती है बड़ी तेजी। पाँच सौ रुपये प्लस तक के टारगेट्स आपको स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं मीडियम टर्म के अंदर, और हो सकता है दोस्तों आने वाले तीन से चार दिनों में शेयर आपको दस से पंद्रह परसेंट का उछाल करता हुआ देखने को मिलेगा। और क्या होंगे चौबीस जून के टारगेट, तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड अगर हम बात करें दोस्तों, Tata motor stock plunges twenty five percent from January's high, should you buy the dip? तो दोस्तों एक दिन पहले ये आर्टिकल निकल कर आता है कि लगभग twenty five percent स्टॉक करेक्ट हो चुका है उसके जनवरी के हाई से, तो क्या इस स्टॉक में एंट्री लेनी चाहिए? तो उस समय स्टॉक का प्राइस दोस्तों लगभग था three eighty three rupees and अभी हो चुका है फोर हंड्रेड एंड सेवन। तो डेफिनेटली दोस्तों चार सौ रुपये का जो लेवल था उसको अगेन स्टॉक ने क्लियर कर लिया है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एंड सीएलएसए दोनों ने टारगेट्स दिए और आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के बम्पर टारगेट्स दिए गए, लगभग छह सौ अस्सी रुपए का टारगेट दिया गया, बाय कॉल दी गई है। वहीं सीएलएसए ने अपनी जो, अ, आउट परफॉर्म रेटिंग थी उसको रिड्यूस करके फोर एट्टी के टारगेट्स दिए हैं टाटा मोटर शेयर के अंदर। एंड अब अगर बात कर ले दोस्तों टाटा मोटर के ऊपर एक और खबर निकल कर आती है, Tata motor to deliver ten thousand EVs to blue smart electrical mobility. तो अच्छा ऑर्डर मिलता हुआ देखने को मिला टाटा मोटर के शेयर के अंदर। एंड अब अगर बात कर ले स्टॉक की प्राइस पर, तो दोस्तों चार सौ सात रुपए पंद्रह पैसे पर शेयर ने क्लोजिंग दी है। लगभग three point five seven percent का दोस्तों अपटे का स्टॉक में आता हुआ देखने को मिला है। सबको उम्मीद थी कि शेयर आज नेगेटिव में कामकाज करता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों एक टाटा मोटर की गाड़ी में एक ब्लास्ट होता हुआ देखने को मिला है, इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर एक ब्लास्ट होता हुआ देखने को मिला है जिसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है। इसके चलते सभी को ऐसा उम्मीदें थी कि स्टॉक में आज सेलिंग प्रेशर देखने को मिले, मिलेगा, बट आज जो ऑटो इंडेक्स ने कामकाज किया है पूरे मार्केट्स को ऊपर लेके गया है। मारुति जैसा शेयर आज लगभग छह परसेंट ऊपर कामकाज करता हुआ देखने को मिला है। तो डेफिनेटली ऑटो स्पेस आज पूरे मार्केट्स में आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिला है। और आप देख सकते हैं टाटा मोटर का शेयर लगभग एक टाइम पर थ्री एटी के जोन्स पर भी आ गया था शेयर। पांच दिनों के लेवल्स की अगर बात करूं तो छह परसेंट का अपटिक स्टॉक में आ चुका है। लेकिन अगर अपन बात करें छह महीनों की तो लगभग अभी भी दोस्तों ट्वेंटी परसेंट डाउन है ये शेयर अपने फिफ्टी टू वीक हाई से कह सकते हैं डेफिनेटली। तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक में बाइंग अपॉर्चुनिटी के काफी सारे चांसेस नजर आ रहे हैं और ये मिनिमम ट्वेल्व परसेंट का जो आंकड़ा है छह महीने में गिरावट का, ये शेयर डेफिनेटली कवर करता हुआ देखने को मिलेगा। और इस शेयर में आप जितना चार सौ बीस के लेवल से नीचे मिलता हुआ देखने को मिल रहा है उतना ज्यादा बाय करें तो अच्छा होगा। अब अगर बात कर ले दोस्तों कंपनी के बावन हफ्तों के हाई की, तो आप क्लियरली इधर देख सकते हैं five thirty six rupees seventy पैसे का 52 वीक हाई है एंड 52 वीक लो है दोस्तों two sixty eight rupees forty five पैसे का। डेफिनेटली काफी अच्छे जोन्स पर शेयर भी कामकाज कर रहा है। सीडीपी स्कोर भी आप देख सकते हैं, सी दे रखा है सीडीपी स्कोर। एंड अब अगर मार्केट्स की बात कर ले तो दोस्तों मार्केट्स में रोलर कोस्टर राइड थी आज। आज स्टार्टिंग में जब ओपनिंग आई थी तो लगभग दोस्तों 12 बजे के आसपास 190 टू 200 पॉइंट्स की अपटिक निफ्टी में था, लेकिन डेढ़ बजे के आसपास निफ्टी लगभग दोस्तों 20 पॉइंट्स नेगेटिव में गया था। लेकिन फिर उसके बावजूद भी दोस्तों निफ्टी में लोअर लेवल से रिकवरी आती है और लगभग 150 पॉइंट्स की तेजी आज मार्केट्स में आती हुई देखने को मिली है। और मार्केट की तेजी को लीड कौन कर रहा था? Nifty auto, Nifty consumption and Nifty IT. Nifty auto में 4.39% का अपटिक आता हुआ देखने को मिला है। अगर वो न्यूज़ नहीं निकल कर आती तो डेफिनेटली tata power का शेयर आज 6-7% की तेजी इजीली करता हुआ देखने को मिल सकता था। आप देख सकते हैं निफ्टी ऑटो ने इतने गिरे हुए बाजार में भी आज कितना अच्छा प्रदर्शन किया है और लगातार निफ्टी ऑटो अच्छा प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है। एंड अगर अपन बात करें टॉप गेनर्स की तो Maruti Suzuki, Hero MotoCorp and Eicher Motors, इन सभी शेयरों में 6% से ज़्यादा की तेजी आज आते हुए देखने को मिली है। तो डेफिनेटली ऑटो इंडेक्स में आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट था। एंड TATA MOTORS 26.51 बिलियन की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। सारे एवरेज इसके अगर अपन बात कर ले तो आप देख सकते हैं वॉल्यूम चार्ट खुला है, 1 करोड़ 2 करोड़ से ज़्यादा कभी वॉल्यूम नहीं आती थी एंड आज के दिन 3 करोड़ वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है एनएसई प्लस बीएसई। एंड अभी जिस जोन्स में शेयर कामकाज कर रहा है आप देख सकते हैं 20% से ज़्यादा का डिलीवरी परसेंटेज आता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि एक और पॉजिटिव सिग्नल है कि लोग इस जोन्स पर स्टॉक में अक्यूमुलेशन करते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड अगर अपन बात कर ले इसके, अ, रिटर्न्स की तो शॉर्ट टर्म में मार्केट्स में अनिश्चितता बनती हुई देखने को मिली है, जिसके कारण आप देख सकते हैं 1 महीना, 6 महीना, 3 महीना स्टॉक ने नेगेटिव रिटर्न्स दिए, बट लॉन्ग टर्म में ये कंपनी डिसेंट रिटर्न देती हुई आती हुई देखने को मिली है। 2 साल में 300% के रिटर्न, 3 साल में 150% के रिटर्न और 1 साल में अभी भी 21% के रिटर्न्स कंपनी ने स्टिल दिए हैं। तो डेफिनेटली कंपनी लाजवाब है, इसको अपने पोर्टफोलियो में आप डेफिनेटली ऐड कर सकते हैं। एंड अब अगर बात कर ले स्टॉक के रेजिस्टेंस की तो इंट्राडे बेसिस पर सारे रेजिस्टेंस के ऊपर शेयर ने क्लोजिंग दी है, तो ये एक और प्लस पॉइंट है। एंड अब जो रेजिस्टेंस है वो सपोर्ट का काम करते हुए देखने को मिलेंगे टाटा मोटर शेयर के अंदर। तो 403 रुपए का सपोर्ट आपको कल के दिन स्टॉक में ध्यान रखना होगा। 403 रुपए के नीचे अगर शेयर फिसलता है तो थ्री नाइनटी सिक्स रुपीज तक की जगह स्टॉक में इजीली बनती हुई देखने को मिल सकती है। आप देख सकते हैं वो आर्टिकल आ गया, Nexon EV fire incident, Tata motor से डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन अंडरवे। तो डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन होती हुई देखने को मिल रही है, जिसके चलते आप देख सकते हैं स्टॉक में आज ज़्यादा तेजी नहीं होती हुई देखने को मिलेगी। अब अगर बात कर ले ब्रोकर रिसर्च की भी तो के आर चौकसी ने लगभग सिक्स थर्टी रुपीज़ के टारगेट्स दिए हैं, आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने 500 के एंड प्रभुदास लीलाधर ने लगभग 600 के टारगेट दिए। ये अभी के टारगेट्स दिए गए जो कि काफी अच्छे टारगेट्स हैं। एंड अब अगर बात कर ले स्टॉक के कल के इंट्राडे के रेजिस्टेंस की तो चार सौ दस रुपए के ऊपर अगर शेयर टिक गया, कल के ऊपर क्लोजिंग दे दी तो डेफिनेटली आपको अगले हफ्ते शेयर 420 प्लस के तब के टारगेट देता हुआ देखने को मिलेगा और इवन फोर थर्टी फाइव रुपीज़ तक के भी टारगेट्स आपको अगले हफ्ते स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। अब अगर बात कर ले स्टॉक के सपोर्ट लेवल्स की तो सपोर्ट क्लियर ले Four hundred and three and four hundred ये दोनों बहुत मेजर सपोर्ट्स है। यहाँ से बार बार स्टॉक रिटर्न आ रहे हैं और डेफिनेटली अभी ये सपोर्ट्स आपको ध्यान में रखने होंगे। अब अगर बात कर ले एंट्री जोन की, अगर आप इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के ज़रिए से होल्ड करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के नज़रिए से बाय करना चाहते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी रेंज है 400 से 420। इस रेंज के अंदर अगर आप बाइंग करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे टारगेट्स अपसाइड पर बनते हुए देखने को मिलेंगे, जिसमें मेरा पहला टारगेट होगा चार सौ चालीस रुपये का, दूसरा 460 का एंड तीसरा और फाइनल टारगेट होगा मेरा पाँच सौ रुपये का। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस रेंज में बाइंग करते हैं तो डेफिनेटली फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक के टारगेट आपको आने वाले छः से आठ महीनों में टाटा मोटर के स्टॉक में आते हुए देखने को मिल सकते हैं। और हो सकता है दिवाली के टाइम पर भी आपको इतने टारगेट स्टॉक में इजीली आते हुए देखने को मिल सकते हैं। इसलिए टाटा मोटर के शेयर में बाइंग करने की मेरी सलाह होगी। एंड कल की अगर स्ट्रैटेजी की बात कर ले तो कल दोस्तों मुझे लगता है कि मार्केट थोड़ा नेगेटिव नोट पर खुल सकते हैं, तो जितना हो सके उतना डिप में आप इस स्टॉक को कल खरीद के चले और इंट्राडे में चार सौ पंद्रह रुपये तक के लक्ष्य टाटा मोटर के शेयर में आपको ईजिली देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों, बेल आइकन दबा के जाइएगा दोस्तों। Thank you friends watching this video.